तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि आपको बारह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएंगे। अगर आपका बजट बारह हज़ार रुपये से कम है तो भी आपको इसमें बेस्ट स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा, आपको इसमें काफ़ी अच्छे बेस्ट स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि सिक्स जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा, छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी। अगर आप कोई गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो गाइस पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और रैंकिंग वाइज स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे five four three two one, जो कि सबसे बेस्ट स्मार्टफोन है। तो guys processor wise ranking wise smartphone देखने को मिल जाएंगे। तो जो आपको स्मार्टफोन अच्छा लगे, जो कि आपके लिए बेहतरीन हो, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका अगला स्मार्टफोन है Redmi nine Power। जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। डिज़ाइन तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। डिज़ाइन के साथ साथ इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो कैमरा क्वालिटी भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का माइक्रो और पाँच मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। इसमें आप एक हज़ार अस्सी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो थर्टी एफ पी एस पे, तो जो कि काफ़ी अच्छा है। अब इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो six point fifty three inches की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाएगा। इसके साथ आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस बैटरी आपको काफ़ी बिग देखने को मिल जाएगी, जो कि आपको लंबे समय का बैकअप देगी। तो अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है प्राइस पॉइंट के हिसाब से। तो इसमें आप हैवी गेमिंग कर सकते हो, मल्टीटास्किंग कर सकते हो, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। तो इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we ten पर रन करता है। तो अदर इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको साइड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा, three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको सारे सेंसर देखने को मिल जाएंगे। तो इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसकी प्राइस आपको दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये देखने को मिल जाएगी। तो गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है।
तो गाइस जो आपका पांचवें नंबर का स्मार्टफोन है वो है सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेल्व। जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, डिज़ाइन वाइज भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस अब इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ रेफरेंस रेट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी आपको प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको पंद्रह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस बैटरी आपको दो से तीन दिन का बैकअप आराम से देगी। तो अभी इसकी प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको एक्सीनोस एट फिफ्टी प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि सैमसंग का खुद का प्रोसेसर है। तो गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। अगर आप कोई सैमसंग का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं दस से ग्यारह हज़ार रुपये के बीच में, तो आप इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं। तो इसमें आपको डुअल सिम देखने को मिल जाएगी और ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we eleven पर रन करता है। तो इसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो इसी आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिससे आप वन टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। कोई हैवी गेमिंग करते हैं, हाई ग्राफिक्स पे इसमें आप ईजिली रन कर सकते हैं, कोई भी इसमें आपको प्रॉब्लम आने वाली है नहीं है गेमिंग के लिए। तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है और बैटरी लाइफ भी आपको काफ़ी लंबी देखने को मिल जाएगी। तो इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो ये आपको ग्यारह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है सैमसंग की तरफ से। तो गाइस आपका जो चौथे नंबर का स्मार्टफोन है वो है मोटोरोला जी थर्टी। जी दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, डिज़ाइन वाइज भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है, तो डिज़ाइन तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो गाइस अब इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ रेफरेंस रेट देखने को मिल जाएगा। तो डिस्प्ले के साथ आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको चार कैमरा देखने को मिल जाएंगे, जिसमें मेन कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का माइक्रो और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इसमें आपको फ्रंट में तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको नॉर्मल अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाएगी। अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको पोको एम जो थ्री है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा, सेम प्रोसेसर है। तो इसमें आप हैवी गेमिंग कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग इजीली रन कर सकते हैं। इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we eleven पर रन करता है।
तो अब इसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसे आप पाँच सौ बारह जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं।
जी बी का स्टोरेज, जिसे आप पाँच सौ बारह जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। तो गाइस इसकी प्राइस आपको सिक्स जी बी रैम वाले की आपको बारह हज़ार रुपये देखने को मिल जाएगी। अब इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको साइड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा और प्रॉक्सिमिटी सेंसर और सारे सेंसर देखने को।
तो गाइस इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा और फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा और three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा।
तो इसमें आपको three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा।
तो गाइस अगर आप कोई अगर कैमरे का कैमरे के लिए कोई स्मार्टफोन लेना चाहते हैं और हल्की फुल्की अच्छी तरह से गेमिंग करना चाहते हैं तो कोई स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आप ये मोटोरोला जी थर्टी को ले सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से।
तो गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन, अगर आप एक लंबी बैटरी वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं और हाई ग्राफिक्स में गेमिंग करते हैं आप, तो आप इस स्मार्टफोन ले सकते हैं। और ज़्यादा रैम और स्टोरेज वाला स्मार्टफोन लेते हैं तो आप इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं।
तो अब इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो ये आपको ये ग्यारह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा, इसे आप चेकआउट कर सकते हैं।
काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, डिज़ाइन वाइज भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, चेकआउट कर सकते हैं।
तो गाइस अगर आप एक नॉन चाइनीज़ स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आप माइक्रोमैक्स इन वन को ले सकते हैं, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है और इसमें आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर देखने को मिल जाएंगे। डिज़ाइन तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और भाई गाइस माइक्रोमैक्स के आपने पिछले स्मार्टफोन देखे होंगे, वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिले होंगे। तो चलिए अब इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो इसके डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो six point sixty seven inches की full H D plus display देखने को मिल जाएगी, जो कि पंच होल कटआउट के साथ देखने को मिल जाएगी। और इसके साथ आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो गाइस डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है, टू मेगापिक्सल का माइक्रो और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो बैटरी आपको नॉर्मल दो से तीन दिन का बैकअप आराम से देगी। अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको मीडियाटेक का हेलो जी एटी प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि हाई ग्राफिक्स पे आप इसमें गेम को ईजिली रन कर सकते हैं, हाई ग्राफिक्स पे खेल सकते हैं। अगर आप एक हैवी गेमर हैं और और मल्टीटास्किंग आप इजीली रन कर सकते हैं। इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। और जिसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसे आप दो सौ छप्पन जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। तो गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we eleven पर रन करता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो अब इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको रियर फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा, three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इसमें आपको सारे सेंसर देखने को मिल जाएंगे, अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो ये आपको दस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। अगर आप कोई गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, अच्छे कैमरे वाला और अच्छी बैटरी वाला, तो आप इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा।
Redmi Note ten, जी हाँ दोस्तों ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। डिज़ाइन वाइज भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे, दमदार प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। तो आइए चलिए इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि पंच होल कटआउट के साथ देखने को मिल जाएगा। तो इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो इसकी डिस्प्ले क्वालिटी परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का माइक्रो और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको तेरह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको एंड्रॉइड we eleven पर ये स्मार्टफोन रन करता है। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको तैंतीस वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस बैटरी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसे आप पाँच सौ बारह जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। तो इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन छः सौ अठहत्तर प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है गेमिंग के लिए। अगर आप कोई गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आप इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं। इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इसमें आपको कई अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो साइड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा, three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। गेमिंग के लिए अगर आप कोई स्मार्टफोन लेना चाहते हैं या कैमरे के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं। अब इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो ये आपको बारह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा।